यह एक कोर्परेट लीग है जो ही फुल फर्म तो हमने इसकी रख्री आरफर क्रिकेट लीग बट यह कॉर्परेट लीग है जिसमें हमारे साथ बहुत सारे स्पांसर्स हैं जैसे पारकें and solution हाइट एक बिल्ड solution भारत सूर्य अधे भारत सूर्य ओधेत ट्रस्ट है और जो यह दो कमपनीस आई आइटी ऌंपनीज एं और जो रियल स्टेट की कमपनीज रहा हैं तिक है तो वह जो फ्टान्सर पर रही है इसमें और यह जो लीग है यह हम All India Level पर और्गनाईज कर रहे हैं, एक तरह से National League है, इसका selection process के दो तीन स्टेप्स हैं, जिसमें पहले तो जो प्लेयर्स हैं, उनको वेबसाइट पर आके रेजिस्टर करना होगा, रेजिस्टेशन के बाद उसका ट्रायल होगा, उसी के स्टेट में, तो जो यह और्गन लिग मैचीज होगे, जिसमें उनके सारे लिग मैचीज लाइब ब्रोड़कास्ट किये जाएंगे, और उनको होटल स्टेख, खाना यह सब प्रोवाइड किया जाएगा, जैसे उनके लिग मैचीज खतम होते हैं, स्टेट लेवल के, उसके बाद उनका ओक्शन होगा, जैस जैसे उनका ओक्शन में सेलेक्शन हो जाता है, वहाँ से फिर उनको एक फ्री क्रिकेट किट मिलेगी, दो ड्रेसिज मिलेंगी, इक आपकी प्लेइंग ड्रेस होगी, और एक आपकी प्रेक्टिज ड्रेस होगी, उसके बाद जितने भी मैच होगे, वह भी लाइव होगे, नेशनल लेवल के भी, और उसमें जो भी स्टे, होटल स्टे होगा, ट्रेवल, फूड, यह सब एसल करेगा, इसमें जो फाइनल प्रोफी होगी, मतलब जो मैन अब दा स्रीज रहेगा प्लेयर, उसको एक फोर विलर गाडी, और जो टीम विनिंग होगी, उससे पांच से द स्टेट से बिलोंग करते हैं, और क्या आप रोल प्ले करना चाहते हैं अपने क्रिकेट में, सिर्फ यह प्रोसीजर है, उसके बाद हमारे बास उसका डेटा आता है, एक या दो दून में उसको हम कन्फरमेशन देते हैं कि आपका रिजिस्टेशन सक्सेस्पूल हुआ है य अपने से कुछ बच्चे जो गाओं से और छोटे-छोटे सहरों से हैं, उनको इंटरनेशनल लेवल पे खेलने के लिए उनका सपना ही बनके रह जाता है, उनकी एज तक निकल जाती है, बट यह एक ऐसा प्लेटफों में, जो उन्हें नेशनल लेवल पे खेलने का अपना म का दे रहा है, अब जैसे नवदीप सैनी की बात करते हैं, नवदीप सैनी हमेशार टैनिस बॉल से खेले हैं, और उनका डैरेक्ट सेलेक्शन हुआ आई-पी-अल में, उससे पहले वो कभी उन्होंने लैदर बॉल से बॉलिंग नी की, बट डैरेक्ली वो कहां पे गई देते, ठीक है, तो इस तरह के बेनिफिट प्लेयर्स को मिल सकते हैं, वो गाहों से निकल के छोटे-छोटे सैरों से एक नैशनल लेवल पर बहुत अच्छा चांस है उनको अपना टैलेंट दिखाने का,